Schools तो खुल गए हैं, लेकिन किस तरीके से इसका क्या ये सही निर्णय है या सही निर्णय नहीं है, किस तरीके से भविष्य में इसका असर देखने को मिलेगा। सबसे पहले हमारे साथ जुड़ा आपको बता दें कि National Task Force के हमारे साथ Dr. Rajib Dasgupta जी जुड़े हैं। राजीव जी, आपका शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। सर, सबसे पहला सवाल आपसे यही जानना चाहूंगी कि school तो खोल दिए गए हैं, जिस तरीके से बच्चों में उत्साह भी देखने को मिल रहा है, लेकिन आपसे जानना चाहूंगी कि क्या ये सही निर्णय है इस वक्त में school खोलना?
शुक्रिया। ये बिल्कुल सही निर्णय है। हम शुरू से ये कह रहे हैं कि दुनिया भर में ज़्यादातर देशों में वो मॉडिफिकेशंस के साथ school, और सिर्फ school ही नहीं, अदर चाइल्ड केयर सर्विसेज जैसे हमारे देश में आंगनवाड़ी सिस्टम है, इसको जारी रखा है, क्योंकि बच्चों का जो शारीरिक, मानसिक और जो एजुकेशनल जो डेवलपमेंट है उसके लिए school की बहुत एक अहम भूमिका है। और लगातार जो डब्ल्यू एच ओ का जो एडवाइजरी है वो डिस्ट्रिक्ट को कैटेगराइज करके, डिस्ट्रिक्ट के कोविड ट्रांसमिशन को कैटेगराइज करके school ओपनिंग या क्लोजर का डिसीजन लेने की बात की है। बार-बार हमने इसको दोहराया है। आ, लेकिन आ, जो भारत में जो सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट्स या लोकल गवर्नमेंट्स, उन्होंने ये सही समझा कि ज़्यादातर schools बंद ही रहे इस दौरान। तो कम से कम 600 से साढ़े छह सौ दिन school बंद रहा है कोविड से शुरू, कोविड के शुरू से लेकर, और इस, इसका, इसका काफी इम्पैक्ट रहेगा जनरेशन्स ऑफ चिल्ड्रन के ऊपर।
जी बिल्कुल। राजीव जी, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि लगातार अगर बच्चों के मामले में भी देखें, हालांकि अभी आदित्य ठाकरे ने भी साफ तौर पर कहा कि बच्चों को school भेजना है, लेकिन ये इसे अनिवार्य नहीं किया गया। ये भी एक अगर देखें चरणबद्ध तरीके से जिस तरीके से school खोला गया, ये निर्णय भी कहीं ना कहीं सरकार द्वारा उचित लिया गया है कि अगर parents जो है, अगर अभिभावक जो है, उन्हें विश्वास नहीं हो रहा है या वो अपने बच्चों को school नहीं भेजना चाहते तो उसको अनिवार्य नहीं किया गया। ये इसे आप किस लिहाज से देखते हैं?
ये एक सही कदम है कि parents should feel confident to send children to schools, लेकिन ये school एक सेफ एनवायरनमेंट है और school भेजना जरूरी है, school में बच्चों का आना जरूरी है। इसके सही कम्युनिकेशन भी इम्पोर्टेंट है। और क्यों ये इम्पोर्टेंट है और schools में क्या-क्या प्रिकॉशन लिए गए हैं, फैक्ट ये है कि महीनों से हर, हर राज्य में हर school इसके तैयारी में जुटे हुए हैं। अभी जो आपने रिपोर्ट दिखाया, फील्ड रिपोर्ट, वो भी यही दर्शा रहे हैं कि काफी अच्छी तैयारी है, काफी मजबूत तैयारी है। और फैक्ट तो ये है कि school से कभी कोई मेजर आउटब्रेक नहीं शुरू हुआ है। Schools में तब केसेस शुरू हुआ है जब कम्युनिटी में ट्रांसमिशन हाई है।
उस दौरान ही school में school में बच्चों में केसेस पाए गए। school से कभी नहीं शुरू हुआ है आउटब्रेक्स, इसलिए school सेटिंग्स काफी सेफ है। लेकिन ये जरूर है कि school में कई जो प्रिकॉशंस हैं वो पालन करना चाहिए, वो इम्पोर्टेंट है।
जी, वो बेहद ज़रूरी है। आपसे सवाल एक और करना चाहूँगी राजीव जी, बच्चों की इम्यूनिटी को लेकर जिस तरीके से माता-पिता परेशान रहते हैं और आज school का जैसे दोबारा खुला है, पहला दिन है, ज़्यादा सुरक्षा बरती जा रही है, लेकिन आगे भी क्या ये सुरक्षा इसी तरीके से जारी रहेगी, वो भी एक अहम सवाल बनता है माता-पिता के लिए, शिक्षकों के लिए। लेकिन सबसे खास बात यह है कि अगर बच्चों की इम्यूनिटी को लेकर बात किया जाए तो क्या इस दशा में बेहतर है उनका लगातार school जाना, किस तरीके से वो प्रभावित नहीं होंगे?
इसमें दो तीन बातें याद रखना चाहिए। एक, हमारे देश में, हमारे पॉपुलेशन में जो सीरो सर्वे के रिजल्ट्स हैं वो यही बताता है कि बच्चों में भी काफ़ी हाई सीरो पॉजिटिविटी है, यानी वो काफ़ी प्रोटेक्टेड है, नंबर वन। नंबर टू, ये भी हमने लगातार कहा है कि vaccination is not a prerequisite for sending children to school, यानी वैक्सीनेशन कोई ज़रूरी नहीं है school भेजने के लिए। ये ज़रूरी है कि जिस एडल्ट एनवायरनमेंट में बच्चे हैं वो इम्यूनाइज्ड हों। वो आपने अभी दिखाया कि टीचर्स इम्यूनाइज्ड हैं, बाकी सारे स्टाफ इम्यूनाइज्ड हैं। ये ये बहुत सही कदम है कि इस इसको हाईलाइट करते हुए कॉन्फिडेंस जनरेट करना। लेकिन school एनवायरनमेंट में जो तीन मुख्य चीजें हैं वो है जिसे हम थ्री सीज कहते हैं, close spaces with proper poor ventilation जो रिस्क है, crowded spaces with many students जो रिस्क है, और क्लोज कॉन्टैक्ट जो रिस्क है। बच्चों में एक थोड़ा सा रिस्क ये होता है कि बच्चे एक दूसरे के नजदीक आते हैं, वो इंटरेक्ट करना चाहते हैं क्लोजली, वो बहुत वो वो जोर से चीखते हैं खुशी से, तो ये जो है इसमें स्प्रेड का थोड़ा सा गुंजाइश रह जाता है। अगर ये चीजों का हम ध्यान रखें, और अभी जो है पर्टिकुलरली हमारे देश में नहीं विदेशों में काफी एक्सपीरियंस आ चुका है कि रैपिड टेस्ट जो है, जिसे हम होम टेस्ट भी कह रहे हैं या सेल्फ टेस्ट किट्स जो है, उसको अगर सही तरीके से डिप्लॉय करें, अर्ली चिल्ड्रन अर्ली इन्फेक्शन को डिटेक्ट करें, उसको काफी काफी मजबूती से उसको आप कंटेन कर सकते हैं। तो इसलिए कोई मूल बात यह है कि डरने की कोई बात नहीं है।
जी जी Dr. Rajib Dasgupta हमारे साथ जुड़े, हमसे बातचीत किए। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारी के लिए और आशा ये भी करती हूँ कि जो माता पिता हैं जिनके मन में अभी चिंता ये बनी हुई होगी कि बच्चों को school भेजें या फिर ना भेजें, आपके इन तमाम जवाब से वो संतुष्ट होंगे और आगे की दिशा में बच्चों को school भेजेंगे। फिलहाल ये बेहद अहम जरूरी हो जाता है कि किस तरीके से Maharashtra में जैसे school खोले गए हैं, सुरक्षा के कड़े इंतजाम भी किए गए हैं, जो कोरोना नियम है उसका भी पालन हो रहा है। school के भीतर से हमने आपको रिपोर्ट दिखाई किस तरीके से बच्चों को दूरी दूरी पर बिठाया गया है ताकि जो ये संक्रमण है वो बच्चों में फैले ना। सैनिटाइजेशन की व्यवस्था वहां पर की गई है, बच्चे मास्क लगाए हुए हैं। तो इन तमाम सुरक्षा नियमों के साथ साथ Maharashtra में एक बार फिर से आज school खोले गए और बच्चों में उत्साह दिखा school के अंदर जाने को लेकर।